सो हेलो एवरीवन, नर्सिंग वालों के लिए उन्नीस हजार पदों पे बम्पर भर्ती यहाँ पर निकल चुकी है और इन पदों के लिए फॉर्म भी स्टार्ट हो चुके हैं। आप आज से ही, अभी से ही इसके फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। सो बेसिकली अब नर्सिंग वालों का यहाँ पर 100% गवर्नमेंट जॉब लगना तय है। दुनिया की कोई भी ताकत आपको यहाँ पर अब नहीं रोक सकती सरकारी नौकरी पाने से, क्योंकि यहाँ पर आपको पता है कि जो नंबर ऑफ पोस्ट है उन्नीस हजार पद आपके रहने वाले, अभी हम आपको ऑफिशियली दिखाएंगे और फॉर्म को भर के भी दिखाएंगे। यहाँ पर जो आपकी नंबर ऑफ पोस्ट है उन्नीस हजार पद है Staff Nurse और ANM के लिए। और यहाँ पर जो आपकी एप्लीकेशन फीस है वो बिल्कुल भी नहीं लगने वाली है। नो एप्लीकेशन फीस यहाँ पर आपकी रहने वाली है, नो पेमेंट ऑफ फॉर्म, ठीक है। और सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी नहीं है, नो नेगेटिव मार्किंग। तो जब आपके यहाँ पर नंबर ऑफ पोस्ट उन्नीस हजार है और यहाँ पर कोई भी फीस आपसे गवर्नमेंट नहीं ले रही है, ठीक है। गरीब परिवार के जो बच्चे हैं वो भी यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं, जिनके पास फॉर्म के पैसे नहीं है वो भी यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर जो आपका एग्जाम होगा वहाँ पर नो नेगेटिव मार्किंग, यानी कि कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। क्लियर? तो लाइक बनता है, गवर्नमेंट आपका इतना ख्याल रख रही है। तो चलो विद्यार्थी यहाँ पर देख लेते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर NUHM डिपार्टमेंट से Staff Nurse, ठीक है, और ANM। अगर हम यहाँ पर NUHM की बात करें तो Staff Nurse के यहाँ पर 684 पद यहाँ पर रहने वाले हैं। ANM की बात करें तो 807, क्लियर, NUHM। इसके बाद DHS नंबर 2, यहाँ पर Staff Nurse के तीन सौ छिहत्तर DHU में, और यहाँ पर Staff Nurse जो जनरल में आते हैं 913, ठीक है। और ANM की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो लैब टेक्नीशियन, और यहाँ पर ANM का DHS में नहीं है। इसके बाद मैटरनल हेल्थ में है Staff Nurse का एक सौ पिचासी और ANM का यहाँ पर देखो तीन हजार छह सौ चौंतीस पद मैटरनल हेल्थ में। ये देखिए आप ऑफिशियली यहाँ पर देख पा रहे होंगे। और कम्युनिटी की बात करें तो Staff Nurse के सत्रह सौ सैंतीस पद और यहाँ पर Staff Nurse RBSK में सत्रह, ठीक है, और ANM के चार सौ एक। बम्पर भर्ती है, पहली बार इतने पदों पर निकली, देख लो आप। टोटल यहाँ पर सत्रह हजार आपके पद रहने वाले हैं। अब आप बोलेंगे सर उन्नीस हजार फिर कहाँ हुए, तो सत्रह हजार तो ये संभालो, बाकी के दो हजार जो पद है वो अलग से रहने वाले। तो चलो उनको भी मैं दिखा देता हूँ। सत्रह हजार तो ये हो गए आपके नेशनल हेल्थ मिशन यूपी से, और बाकी के जो दो हजार पद है वो आपके एमपी से रहने वाले। चलो उनको भी यहाँ पर दिखा देते हैं।
ये लीजिए बाकी के 2000 पद आपके मध्य प्रदेश से रहने वाले 2056 पद, तो 17,000 आपके यूपी से, 2000 आपके एमपी से, तो कुल मिला के 19,000 प्लस यहाँ पर पद रहने वाले हैं। सो चलिए विद्यार्थियों, सबसे पहले ये जो 17,000 पद आपके लिए निकले हैं इनकी बात हम कर लेते हैं Staff Nurse और ANM के लिए। देख लो आप ऑफिशियली, और यहाँ पर फॉर्म भर के भी हम आपको दिखाएंगे ताकि आपको यकीन हो जाए। और हमने तो पहले भी बोल रखा है कि नर्सिंग कोर्स कर रखा है तो बिल्कुल भी चिंता आपको नहीं करनी है, नौकरी दिलाने की गारंटी हमारी है, ठीक है। बस आपको थोड़ा पेशेंस बनाए रखना है। और यहाँ पर तो लग जाएगी आपकी गवर्नमेंट जॉब, ठीक है ना। 17,000 पद है तो सोच लो कौन सी गाड़ी लेके आनी है आपको, कौन सा आईफोन लेके आना है, ठीक है। गवर्नमेंट जॉब पक्का है आपका। अब यहाँ पर और भी देख लेते हैं, क्योंकि हमने पहले आपसे बात कर रखी है कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा है, तो समझो आपकी गवर्नमेंट जॉब लग जाएगी। और यहाँ पर फॉर्म भी स्टार्ट है, देखो 27 नवंबर 2022 से फॉर्म स्टार्ट है और 12 दिसंबर 2022 तक ये भरे जाएंगे। अभी हम आपको भर के भी दिखाएंगे। और इससे पहले आप एग्जाम का पैटर्न वगैरह यहाँ पर देख लो। नंबर ऑफ पोस्ट आपने देख ली, हर एक डिपार्टमेंट से रहने वाली है। यहाँ पर चाइल्ड हेल्थ की बात करें तो यहाँ पर भी Staff Nurse के अठारह सौ सैंतालीस पद है। और यहाँ पर फाइनेंस कमीशन की बात करें तो यहाँ पर भी Staff Nurse के और ANM के पद है। और सैलरी भी शानदार रहने वाली है। और सबसे बड़ी बात है कि हर एक कैटेगरी वाले यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आपका जनरल हो, ओबीसी हो, एससी हो, एसटी हो, कोई भी कैटेगरी हो, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, गवर्नमेंट जॉब पा सकते हो। नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर देख सकते हो हर एक कैटेगरी के लिए, चाहे वो पीडब्ल्यू डी हो, एसटी हो, कोई भी हो। और ये सैलरी यहाँ पर आप देख लो कितनी ज़्यादा सैलरी है आपकी, क्लियर। तो और भी यहाँ पर देख लेते हैं आपका टोटल पोस्ट सत्रह हज़ार दो सौ इक्यानवे। अब यहाँ पर कुछ एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात हम करेंगे। और यहाँ पर जो एग्ज़ाम होगा ये ऑनलाइन होगा आपका, कंप्यूटर बेस, साफ साफ लिखा हुआ है। जिस प्रकार काफ़ी सारे एग्जाम होते हैं कंप्यूटर पे, आपको एग्जाम सेंटर पे जाना होगा और वहाँ पर देना होगा। तो यहाँ पर एज लिमिट की बात कर लेते हैं तो Staff Nurse के लिए यहाँ पर कौन-कौन सी डिग्री होना चाहिए, या तो आपके पास जीएनएम होना चाहिए या फिर बीएस नर्सिंग होना चाहिए। और 18 से 40 के बीच एज लिमिट आपकी होनी चाहिए। ANM के लिए आपके पास जो ANM का कोर्स है वो कंप्लीट होना चाहिए और यहाँ पर 18 से 40 आपकी एज होना चाहिए। लैब टेक्नीशियन के लिए भी आप देख सकते हो, फार्मासिस्ट के लिए भी आप देख सकते हो। ये देखिए सेम एज क्राइटेरिया 18 से 40 यहाँ पर रखा गया है। और अधिकतर जो स्टूडेंट है लगभग 99% एज क्राइटेरिया यही है, क्योंकि हमारे अधिकतर सब्सक्राइबर यही है 18 से 40 वाले।
और गवर्नमेंट जॉब तो मिल जाएगी, चिंता क्यों करते हो। सिलेक्शन का प्रोसेस देख लो आप यहाँ पर, टेस्ट आपका होगा यहाँ पर और 100 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। अगर आप बोलोगे ना तो तैयारी भी हम करवा देंगे, क्योंकि जब पूरा जिम्मा ही हमने ले लिया आपको गवर्नमेंट जॉब दिलाने का, तो ऑब्वियसली बात है कि तैयारी भी करवानी होगी, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर नहीं है और यहाँ पर एम सी क्यूज आपसे पूछे जाएंगे, तो कर दोगे आप, नॉर्मल पेपर होगा, कर दोगे पक्का, यकीन है आपके ऊपर। काफ़ी इंटेलिजेंट होते हैं नर्सिंग वाले। अब यहाँ पर देखो, हाँ बिल्कुल सही बात है, क्योंकि इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई करते हैं, पूरा प्रैक्टिकल करते हैं, स्किल डेवलपमेंट करते हैं, काफ़ी इंटेलिजेंट होते हैं वास्तव में। इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन यहाँ पर आप देख सकते हो और फॉर्म भर के आपको दिखाएंगे, क्योंकि आपसे हमने वादा किया है, तो वादा को यहाँ पर किया है तो निभाना भी पड़ेगा। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो हमने पहले बोल दिया कि नहीं लगेगी, चिंता क्यों करते हो, आपके पास पैसे नहीं है कोई दिक्कत नहीं, तैयारी भी हम तो फ्री में करवा देंगे, ये लो तैयारी भी फ्री में करवा देंगे। काफ़ी सारे जो कोचिंग सेंटर वाले होते हैं आपसे पाँच पाँच हज़ार ले लेते हैं, हम एक रुपया भी नहीं लेंगे, फ्री में तैयारी करवा देंगे। बस आपको चैनल सब्सक्राइब करके रखना है, बेल आइकन पर प्रेस करके रखना है, तो आपको वैकेंसी का अपडेट भी मिलती रहेगी और तैयारी भी होती रहेगी, ठीक है। एप्लीकेशन पे भी करवा देंगे। Candidate required online application form English only, English में बनना होगा आपको। बाकी और भी अपडेट यहाँ पर दे रखा है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए, photo, signature, passport size photo, documents, ये आपको चाहिए होता है। और भी यहाँ पर देख लेते हैं, सिग्नेचर आपको करना होगा इमेज के ऊपर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और भी यहाँ पर देख लेते हैं, प्लीज़ विजिट, इस पर अभी हम जाएंगे इस वेबसाइट पर, आपको ऑफिशियली भी दिखाएंगे। और ये आपका जाति प्रमाण पत्र उत्तर प्रदेश वालों के लिए। और भी यहाँ पर देखेंगे पूरा अपडेट इन्होंने जारी कर दिया, तो देख लेते हैं इनको। अब देखो प्रिय विद्यार्थियों, यहाँ पर कौन सी डिस्ट्रिक्ट में कितनी वैकेंसी है देख लो। आगरा में इतनी है 25, अलीगढ़ में देख लो आप 23, ये देख सकते हो आप यहाँ पर। बरेली में कितनी है, ठीक है, भूटान सब पूरा दे रखा है यहाँ पर। महू में कितनी है ये देख, लखनऊ में कितनी है, और ये ANM की देख लो, और ये फार्मासिस्ट की देख लो, और यहाँ पर Staff Nurse की भी देख लो आप। ये आपके L T vacant position N U H M वाली अभी हमने आपको दिखाई थी ना। तो हर एक जिले में यहाँ पर पद भरे जाएंगे। ANM का देख लो आप, तो ANM की भी तैयारी हम करवा देंगे। बस आपको चैनल सब्सक्राइब करके रखना है, बेल आइकन पर प्रेस करके रखना है। टेलीग्राम को जरूर फॉलो कर लिया करो, उसका लिंक नीचे दे रखा है। अगर आपको पीडीएफ भी चाहिए ना और एमसीक्यू चाहिए तो लिंक नीचे दे रखा है डिस्क्रिप्शन में। और ये Staff Nurse का देख लो आप, लखनऊ में 148, कानपुर में 91, बिस्ती में 15, काफ़ी अच्छे पद है यहाँ पर। वाराणसी में 112, बहुत बढ़िया वैकेंसी है, शानदार, समझ लो लग गई आपकी गवर्नमेंट जॉब, बोल दो आप सबसे, ठीक है। मैटरनल हेल्थ Staff Nurse में देख लो आप, मेडिकल कॉलेज में रहने वाली है, तो पूरे के पूरे पद यहाँ पर भरे जाएंगे। अब सोच रहे होंगे आप सर ये वैकेंसी इतनी ज़्यादा क्यों आए, तो मैंने पहले बोल रखा है कि इलेक्शन का टाइम, इलेक्शन का टाइम है तो आपका भी हंड्रेड परसेंट जॉब लगना तय है। ये पूरा पीडीएफ हम आपको टेलीग्राम पर डाल देंगे। सो प्रिय विद्यार्थियों, आपके उत्तर प्रदेश से ये सत्रह हज़ार वैकेंसी रहने वाली है, बाकी दो हज़ार मध्य प्रदेश से रहने वाली है। ANM staff nurse lab technician, इस वैकेंसी के फॉर्म कैसे भरने हैं चलो हम आपको दिखाते हैं। जैसा कि विद्यार्थियों आप देख पा रहे होंगे U P N R H M government dot in आपको टाइप करना है, ठीक है। तो आप गवर्नमेंट के ऑफिशियल वेबसाइट पर आप पहुंच जाओगे। तो यहाँ पर आपको इमेजेस दिखाई देगा योगी सरकार का, ठीक है, ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है। तो यहाँ पर अपडेट आप देख पा रहे होंगे, तो अपडेट के जस्ट नीचे यहाँ पर आपको व्यू ऑल का ऑप्शन दिखाई देगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। देख लो पूरा लाइव हो रहा है आपके सामने। अब यहाँ पर आप थोड़ा नीचे आओगे तो ये लो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म इनवाइट, ये फॉर्म ही शुरू हो चुके हैं, हमने शुरू में बोल दिया था आपसे, ANM Staff Nurse और लैब टेक्नीशियन। तो यहीं से आपको अप्लाई करना है। जो आपका साइबर कैफे है उनको भी आप बता सकते हो कि यहाँ से फॉर्म भरना है। ये देखो पूरा डेट वगैरह सब आ गया और फॉर्म कैसे भरना है वो भी आ गया। ये देख लो आप अप्लाई कैसे करना है पूरा प्रोसेस ये लो। और यहाँ पर आपको टिक लगा देना है यहाँ पर, और प्रोसीड टू रजिस्टर इस पर आपको क्लिक करना है। तो ये पूरा ओपन हो जाएगा कुछ इस प्रकार का। क्लोज कर देना है। ये लो, ये आपका फॉर्म ओपन पंजीकरण का। तो चाहे तो आप खुद भी भर सकते हो, चाहे तो आप साइबर कैफे वाले से भी भरा सकते हो, डिसीजन आपका है। और टेलीग्राम को फॉलो तो कर ही रखा होगा आपने, लिंक नीचे दे रखा है, और ये Mksbro5 नाम है टेलीग्राम का। यहाँ पर लिंक हम आपको सेंड कर देंगे और जो भी वैकेंसी आएगी यहाँ पर हम आपको फ्री में बताते रहेंगे, क्योंकि हमारा मकसद है आपको गवर्नमेंट जॉब दिलाना। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।